बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं आप लोग? मैं ठीक ठाक हूँ, अल्लाह का शुक्र है। और जी आप लोग बताइएगा कि भाई सर्दियाँ आ रही हैं तो जी मौसम एकदम से चेंज हो रहा है, ठंडा ठंडा मौसम हो रहा है। तो यहाँ जो है ना मैं नाश्ता बना रही हूँ और वीकेंड है तो ज़ाहिर है हम लोग सब साथ मिल के नाश्ता करेंगे। और जी यहाँ जो है ना पराठा बन रहा है मज़ेदार सा। अच्छा पराठा किस किस को अच्छा लगता है नाश्ते में? आ, मैं इतना ज़्यादा नहीं लाइक करती पर पराठा बस ये है कि कभी खा लेती हूँ कभी नहीं भी। लेकिन मुझे अपनी मम्मी के हाथ का जितना पराठा पसंद है ना उतना मुझे कुछ भी नहीं अच्छा लगता। सबसे ज़्यादा मुझे अपनी मम्मी के हाथ का पराठा पसंद है। और मेरे बच्चे कहते हैं कि उन्हें मेरे हाथ का पराठा पसंद है। वैसे ये होता है कि हमें अपने माँओं की जो चीज़ें होती है ना वो ज़्यादा पसंद होती हैं। और माँओं के हाथ के खाने की तो क्या ही बात है, जैसे अम्मी भी बनाती हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगता है, माशाल्लाह वो भी बहुत अच्छे खाने बनाती हैं। और वैसे ही मैं अपनी मम्मी के हाथ के खाने को बहुत ज़्यादा पसंद करती हूँ, स्पेशली उनके हाथ की आलू की कतलियाँ मेरी मोस्ट फेवरेट डिश है। तो यहाँ जो है ना हम लोग पराठे बना रहे हैं और माशाल्लाह क्या ज़बरदस्त फूले फूले पराठे बन रहे थे यहाँ। और साथ ही साथ जो है ना दूध भी बॉयल करते जा रहे हैं और जी पराठे जो है ना हसन को माशाल्लाह बहुत अच्छे लगते हैं। अच्छा जी सर्दियाँ आती हैं ना तो कुछ ऐसा हो जाता है कि सुस्ती ज़्यादा होने लग जाती है और दिल नहीं चाहता कुछ खाने वगैरह का, लेकिन सर्दियों में ही जो है ना ज़्यादातर हम लोग अच्छे अच्छे खाने बना रहे होते हैं। वेजिटेबल्स बहुत फ्रेश फ्रेश आती हैं विंटर्स के अंदर, स्पेशली जो ऑरेंजेस वगैरह हैं, जो फ्रूट्स हैं वो भी बहुत अच्छे आते हैं। तो यहाँ जो है ना अच्छी तरीके से मैं पराठे को पहले सेक लूँगी और फिर इसके बाद मैं एक और पराठा यहाँ बना रही हूँ। अच्छा यहाँ मैं इसके बाबा और हसन के लिए बना रही हूँ पराठा और साथ ही मैं भी थोड़ा सा खा लूँगी इसी में ही। अब जो है मैं यहाँ पे ऑमलेट की तैयारी कर रही हूँ। अच्छा इनको जो है ना वो प्याज हरी मिर्च का जो है ना पसंद है ऑमलेट और हसन हाफ़ फ्राई खाता है और हुसैन के लिए मैं स्क्रैम्बल्ड एग बनाती हूँ और अपने लिए मैं सिर्फ जो है ना सादा सा एग जो होता है वो बना लेती हूँ, कोई इतना ज़्यादा वो नहीं करती। तो बस यही होता है कि जब सब होते हैं ना तो सबकी फ़रमाइशों की अलग अलग फ़रमाइशें होती हैं कि किसी को ऐसा खाना है, किसी को ऐसा खाना है। अब मेरे दोनों बच्चों की चॉइसेस बिल्कुल डिफरेंट हैं एक दूसरे से। एक जो है ना वो हाफ़ फ्राई खाता है हसन और हुसैन जो है वो हाफ़ फ्राई को बिल्कुल भी नहीं लाइक करते, उनको पता नहीं क्या होता है, वो खाते ही नहीं है। मैंने उन्हें कई दफ़ा खिलाने की कोशिश करी लेकिन ऐसा हुआ कि उन्होंने कभी भी नहीं खाया। फिर मैंने उन्हें स्क्रैम्बल एग देने की जो है ना शुरू करा तो फिर वो माशाल्लाह उन्होंने खाना शुरू कर दिया। वरना मैं बड़ी परेशान रहती थी कि भाई किसी तरीके से हुसैन को मैं एग खिलाऊँ तो वो नहीं खाते थे। अच्छा यहाँ जो है ना मैं एग बना रही हूँ ऑमलेट अपने हस्बैंड के लिए, तो वो प्याज और हरी मिर्च डाल के मैं दो अंडों का उनका ऑमलेट बनाती हूँ और इनको ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। तो यहाँ जो है ना साथ ही साथ अम्मी का भी, अम्मी आ गई हैं तो अम्मी का भी नाश्ता हम लोग जो है बना लेंगे। तो अम्मी भी जो है ना हमारे साथ ही आ गई हैं, अम्मी का भी जो है ना अम्मी साथ साथ नाश्ता बनाने बनाने लग गई हैं। अम्मी जो है ना बिना जर्दी के एग खाती हैं तो बस उनको उनके हिसाब से बनाने लग गई। तो मैंने कहा चलें जी अच्छा लगता है जब साथ में मिलके हम लोग काम करते हैं ना, मुझे बहुत बहुत अच्छा लगता है माशाल्लाह से। और अम्मी के साथ साथ बातें भी चलती रहती हैं। और सब जी आप लोग काफ़ी दिन से मुझसे पूछ रहे थे कि आपके रूम का क्या हुआ, तो जी मैं आपको बताती हूँ कि क्या हुआ रूम का।
अच्छा तो काफ़ी दिन से आप लोग मुझसे यही पूछ रहे थे कि भाभी क्या हुआ, आप ही क्या हुआ आपके रूम के renovation का? तो बस ये हुआ कि अभी जो है ना मैंने इसलिए रोक दिया है काम क्योंकि मेरे घर पे वो जो है काम चल रहा है। अच्छा मैं ये सोच रही थी कि क्यों ना अपना Furniture मैं चेंज कर लूँ क्योंकि ज़ाहिर है इसका जो हालत है ना अभी बहुत ज़्यादा जो है ना ऐसी हो रही है कि इसको जो है पॉलिश वगैरह करवाने की अभी नीड है। तो मैं यही सोच रही थी कि क्यों ना मैं अपने रूम के अकॉर्डिंग ही छोटा Furniture ले लूँ जिसमें जो है ड्रेसिंग जो है वो थोड़ी छोटे साइज़ की हो और बेड थोड़ा सा बड़ा हो और यानी कि कबर्ड जो है ना वो हमारी तो और ज़्यादा बड़ी हो। तो बस मैं उसी हिसाब से अपने रूम के हिसाब से Furniture लेना चाह रही थी। यहाँ खैर नाश्ता हमारा कंप्लीट बन चुका है। तो मैं बच्चों को लेके अंदर रूम में नाश्ता इसलिए कर रही हूँ क्योंकि बच्चे जो है ना वो एलसीडी चल रही होती है तो उससे नाश्ता करते हैं और अंदर जो है ना मेरे काबू में ज़्यादा रहते हैं, उनको बिठा के पकड़ के नाश्ता करा देती हूँ, वरना जो है ना ये इधर उधर भागते रहते हैं और मुझे बहुत देर लगती है। तो यहाँ हुसैन भी माशाल्लाह मेरे साथ साथ नाश्ता कर रहे हैं। अच्छा Furniture का कुछ ऐसा सीन है कि फिर मैं मुझे इस अपने जो Furniture है इससे ज़ाहिर है मुझे एक अलग ही अटैचमेंट है वो इसलिए क्योंकि ज़ाहिर है ये मेरे पेरेंट्स ने दिया है और इसको मेरा सेल करने का बिल्कुल मूड नहीं है कि मैं इसको सेल करूँ। क्योंकि ज़ाहिर है कुछ चीज़ों से जो है ना आपकी फ़ीलिंग्स जो है ना बहुत ज़्यादा अटैच होती हैं तो इससे मेरी फ़ीलिंग्स काफ़ी ज़्यादा जो है ना अटैच हैं। तो इसीलिए मैं चाह रही थी कि क्यों ना मैंने ऐसा सोचा था कि मैं अपना ये वाला जो Furniture है वो अपने पेरेंट्स के घर पे दे दूँ और वो ज़ाहिर है वो अपने घर में सेट कर लेंगी, अभी उनका घर बन रहा है। तो बस जब तक वो शिफ्टिंग नहीं होते तो मैं ज़ाहिर है यहाँ से खाली नहीं कर सकती। तो क्या आप लोग मुझे बताइएगा, सजेस्ट कीजिएगा क्या मैं ये जो सोच रही हूँ, क्या मैं ये सही सोच रही हूँ और मुझे ऐसा करना चाहिए या नहीं? तो प्लीज़ मुझे मेरे कमेंट सेक्शन में ज़रूर मुझे राय दीजिएगा कि मैं अपने इस Furniture का क्या करूँ। फिर उसके बाद जो है मैं अपना जो रूम है ना वो फिर से जो है ना री री डेकोरेट करना शुरू कर दूँगी ताकि जो है ना अच्छे से सब कुछ आप लोग देखें कि भाई रूम अच्छे से मैंने मेकओवर कर लिया है। फिर मैं आपको इंशाअल्लाह ताला बताऊँगी कि मैंने क्या क्या चीज़ें न्यू ली हैं क्योंकि अभी मैंने कुछ भी ऐसा नहीं लिया। और इस Furniture के हिसाब से मैं क्या अपने घर वालों को ये Furniture वापस उनके घर दे दूँ ताकि जो है वो अपने घर को थोड़ा बहुत सेट कर लेंगी, क्योंकि अभी ज़ाहिर है वो भी अपनी शिफ्टिंग करेंगे तो उनका घर बन रहा है, वो भी मैं आपको इंशाअल्लाह वो भी मैं आपको इंशाअल्लाह ताला ज़रूर दिखाऊँगी। यहाँ हुसैन जो है ना वो टॉयज़ से खेल रहे हैं और अपने इस Furniture को जो है ना मैं अपने घर देना चाह रही हूँ ताकि वो भी अपना घर को डेकोरेट कर लें। तो क्या ये मैं सही सोच रही हूँ? आप मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में ज़रूर ज़रूर बताइएगा ये बात। अच्छा ये हुआ कि अभी हुसैन जो है ना वो टॉयज़ के साथ खेल रहे हैं तो इसीलिए जो है ना वो थोड़ा शोर आ रहा था वॉइस ओवर के वक्त। अच्छा मैंने जो है ना यहाँ पे तुरैयाँ वगैरह दोपहर के खाने में बना ली थी तो मैं उसकी वीडियो शूट नहीं कर पाई। फिर मैंने हुसैन के लिए, हुसैन को पॉपकॉर्न्स बहुत पसंद है और जो है ना मैं अक्सर उसको पॉपकॉर्न बना के देती हूँ। तो यहाँ मैं हुसैन को जो है ना पॉपकॉर्न बना कर दे रही हूँ। ये कर्नल पॉप के पॉपकॉर्न से वो अच्छे होते हैं। तो यहाँ हुसैन को जो है ना चीज़ पॉपकॉर्न से जो है ना वो मना कर रहा है, लेकिन मुझे पता है वो जो है ना बहुत शौक़ से माशाल्लाह खाता है और इसने अभी ये नया नया सीखा है ये ना करना, वरना जो है ना ये हर चीज़ को जो है ना बस फेंकते हैं, चीज़ों की तबाहियाँ मचाते
हुसैन हुसैन। क्या देख रहे हो? कौन है ये?
चंदा मामा।
चंदा मामा देख रहे हो?
मामा।
मामा?
बच्चे यहाँ पर खेल रहे हैं तो जी मेरे हस्बैंड ने कहा कि मेरी ये शर्ट प्रेस कर दो और जो है ना मुझे स्प्रे जो होता है ना वो मुझे नहीं मिल रही थी वाटर गन। तो इसीलिए फिर मैंने हाथ से वो छुक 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 करके करते हैं ना, वैसे करके पानी डाला तो इतना ज़्यादा पानी डल गया। ऐसा किस किस के साथ होता है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि ये हमारा देसी तरीका है पानी डालने का। ऐसे हाथ की मदद से छींटे डालते हैं ना, वैसे किया और फिर जो है ना मैं जल्दी जल्दी इनके कपड़े प्रेस करने लगी। अच्छा मैं आपको बाहर क्या दिखाती हूँ, हमारे यहाँ बाहर जो है ना वो पेंट हो रहा है थोड़ा सा और ये किचन की छत वगैरह है जो सीढ़ियों के नीचे है, ये जो है ना अंकल हमारे पेंट कर रहे हैं यहाँ पर। और काफ़ी सारे जो है ना पेंट ख़राब हो रहा था और सील की वजह से भी जल्दी जल्दी जो है ना ख़राब हो जाता है। अच्छा यहाँ जो है ना बहुत सारे लोग कहते हैं कि आपको जो है ना यहाँ ग्रिल वगैरह लगानी चाहिए, तो जी आ, किचन की सीढ़ियाँ हैं और छोटे छोटे से स्टेप्स हैं, तो इसलिए इतना ज़्यादा जो है ना हम लोग यानी वो नहीं है। और बच्चे माशाल्लाह से अब इसके जो है ना उनको आदत हो गई है। और यहाँ जो है ना आसान रेडी हुए हैं अपने ट्यूशन जाने के लिए, देख रहे हैं यहाँ जो है ना ये लेडर रखी हुई थी, तो मैंने इनसे कहा कि ये लिटा दें, क्योंकि ज़ाहिर है कहीं ऐसा ना हो हुसैन जो है फिरते हैं उनके लग ना जाए, वो गिरा ना लें ऊपर।
वालेकुम अस्सलाम।
और अब हम माशाल्लाह से हसन जो है ना वो
कैसे हो हसन?
ठीक हो।
ट्यूशन से आ गए हैं।
देखो ये हुसैन ने सारा बखेरा करा हुआ है। कैसे हो? क्या पढ़ा आज आपने?
कॉपी पेंसिल।
कॉपी पेंसिल की स्पेलिंग पढ़ी आज आपने?
हाँ।
अच्छा।
और एक कावी
जी।
और एक क्यों पीछे एंड है पी है पोस्ट नहीं और उर्दू।
अच्छा।
चार रूफ
चलो ठीक करा काम। अच्छा बेटा है मेरा गुड्डा शाह।
जी।
खाना खा रहे हैं आप?
और क्या बनाए?
बहुत मज़े का खाना।
बताओ।
बिरयानी।
अकरम अकरम की बनी है?
जी अकरम की बनी है।
अच्छा थोड़ी देर बाद करूँगा।
ठीक है। जैसा कि आपको पता है कि हमारे घर में अभी काम चल रहा है पेंट वगैरह का और मेरे कमरे का भी इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। अभी थोड़ी सी देरदारी क्यों हो रही है वो मैं आराम से आपको डिटेल में बताऊंगी कि क्यों देर हो रही है मेरे रूम को मेकओवर होने में, क्योंकि चलो मैं आराम से आपको बताऊंगी फिर, लेकिन अभी फ़िलहाल जो है अभी मैं किचन में आ गई हूँ। किचन में जो है ना आज ज़ाहिर है ये छत वगैरह पेंट हुई है, तो छत का जो पेंट था ना वो नीचे भी स्लैब वगैरह पे गिरा है, तो स्लैब भी साफ़ करना है, बड़ा गंदा संदा हो रहा है। और जो है ना स्टेयर्स पे भी गिरा है, तो थोड़ा बहुत तो स्टेयर्स को मैंने साफ़ कर दिया है, थोड़ा सा रह गया है। और बस अभी किचन वगैरह समेट के फिर मैंने अभी चिकन मंगवाई है, तो आज मैं चिकन की कढ़ाई बना रही हूँ। और देखें अभी क्या होता है, अभी मैं चिकन कढ़ाई बनाऊँगी। हुसैन अभी टीवी देख रहे हैं। और जी बस दही आ गया। और हुआ कुछ यूँ कि मैंने जो है ना चिकन बोला और फैक्ट्री के लड़के को जो है काम करते हैं हमारे वर्कर्स जो हैं, उनको कहा कि भाई आप चिकन ला दें एक किलो या जितना भी जो है ना एक पूरी चिकन जो होती है ना उसके पीस बनवा कर ला दें। तो उन्होंने क्या किया कि वो गए और चिकन की बिरयानी लेकर आ गए। मतलब सीरियसली सी चिकन की बिरयानी और चिकन में कितना फ़र्क है। लेकिन फिर ये हुआ कि मैंने कहा नहीं आप चिकन अलग से मुझे ला कर दो और ये जो है ना ये ले जाओ आप फैक्ट्री में आप लोग जो है ना खा लेना ये जैसा भी है, तो मुझे चिकन ला दो ताकि मैं कढ़ाई बनाऊंगी। तो कह रहे कि अच्छा, तो अभी वो गए और इतनी देर हो गई पकाते में, क्योंकि वो अभी तक आई नहीं है, इसी देर इसी चक्कर में जो है ना देर हो जाती है। तो बस आते हैं तो फिर अभी बनाते हैं हम लोग चिकन की कढ़ाई। देख रहे हैं स्लैब पे कैसे पेंट के निशान निशान से हो गए। अभी इसको साफ़ करते हैं क्योंकि ये बिल्कुल भी अच्छे नहीं लग रहे, देखें ना सब जगह। अच्छा देखें दही साथ में ले आया, मैंने चिकन और दही मंगवाया था कढ़ाई के लिए, दही आ गया, चिकन जो है ना चिकन की बिरयानी आ गई। अभी ये पेंट वगैरह साफ़ करती हूँ तो फिर जो है ना किचन साफ़ हो जाएगा।
तो जी बस ये स्लेब्स जो है ना पूरा बिल्कुल क्लीन हो चुका है, इसको मैंने साफ़ कर लिया। और अब जो है ना मैं यहाँ पे Lush पश कढ़ाई बनाने की तैयारी कर रही हूँ। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर तेल डाल लिया है। अच्छा पहले मुझे लग रहा था कि ये जो है ना हंडिया छोटी है, लेकिन फिर भी मैंने इसके अंदर बना लिया। अच्छा जब दिमाग का है ना वो काम कर लेना चाहिए। तेल को मैंने गर्म होने दिया और इसके अंदर मैंने पहले जो है ना तीन चार हरी मिर्चें ली और जो ये आ, बहुत सारे लोग इसको चट्टू बट्टा कहते हैं, बहुत सारे लोग इसको आ, क्या कहते हैं हमान दस्ता कहते हैं, जो भी है, मतलब इसका एक्चुअल नाम मुझे शायद सही आ नहीं रहा। आप लोग अगर आता है आपको तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ मैं कुछ मिर्चें लूँगी और उसको कुचल लूँगी और जो है ना मैं इस तेल में डालूँगी। तो यहाँ ना हरी मिर्चों को मैं थोड़ा काट के ही डाल रही हूँ ताकि जल्दी कुचल ली जाए। तो बस जो है ना मैं यही सोच रही थी कि अभी जल्दी जल्दी मैं ये काम निपटा लूँ और फिर जो है ना बच्चों को भी देखूँ कि बच्चे क्या कर रहे हैं, मेरा दिमाग वहीं लगा रहता है। अच्छा तेल जो गर्म हो गया उसके अंदर मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड किया है और साथ ही इसके अंदर जो है ना अभी इसको मैं थोड़ा सा भुनने दूँगी अदरक लहसुन के पेस्ट को। और ये हरी मिर्चों को मैं जो है ना यहाँ पे कुचल रही हूँ और इसके बाद जो है ना मैं ये हरी मिर्चें भी जो है ना इस तेल के अंदर ऐड कर दूँगी। अभी इसमें मैंने कुछ नहीं डाला है, सिर्फ सिंपल अदरक लहसुन का पेस्ट डाला है, हरी मिर्चें इसमें डाल रही हूँ। ये जो है ना ये कढ़ाई बहुत ही मज़ेदार बनती है, बहुत झटपट भी बन जाती है और होती भी बहुत टेस्टी है, बिल्कुल बाज़ार वाली जो होती है ना इससे भी बेहतर, और ग्रेवी भी होती है इसके अंदर। तो ये कढ़ाई जो है ना अब इसके अंदर मैं चिकन ये डाल रही हूँ सारी।
अच्छा मुझे ना चिकन के अंदर मैं आपको एक बात बताऊँ, हमने जो है ना इसके अंदर इतनी सारी लेग पीस आई हैं, मैं कह रही यार ये चिकन के अंदर क्या सारी लेग पीस इसने दे दी। तो बस कभी कभी ऐसा होता है कि आप खुद जाते हैं ना गोश्त तो वो ज़्यादा बेहतर होता है। अच्छा इसको आप थोड़ा सा एक तरफ फ्राई करेंगे और जो है ना अभी थोड़ी सी देर के लिए मैंने ढक के रख दिया और इसके बाद मैं सारे टोमेटोज़ को जो है ना यहाँ पर कटिंग कर लूँगी ताकि जो है आराम से जो है ना हमारा काम जल्दी जल्दी हो जाए। तो यहाँ मैं टोमेटोज़ देख रही थी, काफ़ी फ्रेश फ्रेश आए हुए थे और बहुत अच्छे लग रहे थे। अच्छा विंटर में वेजिटेबल्स आती ही अच्छी हैं। तो चिकन का थोड़ा सा कलर जो है ना वो देखें इस तरीके से चेंज हो गया है और अब जो है ना मैं इसको निकाल लूँगी एक प्लेट के अंदर। तमाम चिकन जो है ना वो मैं एक प्लेट के अंदर निकाल दूँगी ताकि जो है ना ये चिकन काफ़ी अच्छी तरीके से जो है ना पके और टूटे नहीं, क्योंकि ज़्यादातर ऐसा होता है ना कि हम जब टमाटर वगैरह भून रहे होते हैं तो चिकन जो है ना वो टूट जाती है। तो इसीलिए चिकन जो है ना वो बिल्कुल भी टूटे नहीं और इसको मैं एक प्लेट के अंदर साथ साथ निकाले ले रही हूँ। तमाम चिकन को निकाल लेंगे हम इसी तरीके से और जो उसके अंदर तेल है ना उसको एज it is रहने देंगे। अब उसके अंदर हमने डालने हैं टमाटर। सारे टमाटर को मैं इसके अंदर डाल दूँगी और टमाटर को गलने के लिए भी रखना है, तो इसीलिए मैंने तमाम टमाटर को जो है ना इसके अंदर से निकाल लिया है, मतलब इसके अंदर डाल दिया है। सारे कटिंग करके इसके अंदर जो है ना हमने इसमें रख दिए हैं। फ्लेम को थोड़ा सा मैंने हाई कर दिया है और अब मैं इसमें सारे जो स्पाइसेस है ना वो मैं डालूँगी, जैसे कि कुटी हुई मिर्चें वगैरह, हरी मिर्च और लाल पिसी हुई मिर्चें वगैरह वगैरह, ये सब मैं इसके अंदर डाल दूँगी। इसमें मैंने तमाम स्पाइसेस ऐड करनी है, जैसे कि इसके अंदर मैंने कुटी हुई लाल पिसी हुई लाल मिर्चें, पिसी हुई मिर्चें और ब्लैक पेपर भी मैंने इसमें थोड़ी सी डाली थी। थोड़ा सा मैंने इसके अंदर जो है हल्दी डाली है। हल्दी जो है ना मैं इसमें कम डालती हूँ ताकि जो इसका कलर है ना वो बहुत अच्छा आए। तो जी पिसी हुई कुटी हुई मिर्चें तो बहुत अच्छी लगती हैं इसके अंदर। और साथ ही मैंने इसमें नमक ऐड किया है और जो है ना अभी मैं इसको थोड़ा टमाटर को गलने के लिए रख दूंगी ताकि टमाटर जो है ना वो बहुत अच्छी तरीके से गल जाएं। और इसको अब मैं इसको कवर करके रख दूंगी। अब मैंने एक फ्राई पैन के अंदर जो है ना थोड़े से जो है ना ड्राई मसाले हैं ना उनको डालना है और फिर उसको थोड़ा सा ड्राई रोस्ट करना है, क्योंकि कढ़ाई के अंदर ये मसाले बहुत बहुत अच्छे लगते हैं। तो जी ये मसाले डालेंगे ना तो आपकी कढ़ाई हो जाएगी बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लशपश। तो इसके अंदर मैंने यहाँ पर कुछ साबुत धनिए लिए हैं। साबुत धनिए के साथ साथ मैंने इसके अंदर ज़ीरा डाला है और काफ़ी सारी चीज़ें मतलब इसके अंदर मैंने ऐड की हैं, जैसे कि गोल मिर्चें, थोड़ी सी काली मिर्चें, थोड़ी सी जवेत्री, जायफल और थोड़ा सा एक मैंने जो लकड़ी होती है ना बादियान का, सॉरी दालचीनी, वो डाली है मैंने। और जो ये टमाटर है ना, देखिए मुझे वो छोटा पड़ा था, उसके अंदर मुझे चेंज करना ही पड़ा। जो दिमाग क्या है ना तो इंसान को कर लेना चाहिए। तो जी मैंने भगोना चेंज कर लिया था क्योंकि वो बहुत ज़्यादा मुझे छोटी पड़ रही थी हंडिया। तो फिर अब मैंने इसको टमाटर को अच्छी तरीके से गला लिया और अच्छी तरीके से मैश कर लिया है। और अब मैं इसके अंदर चिकन जो है ना वो ऐड कर रही हूँ ताकि जी कि चिकन भी जो है ना वो अच्छी तरीके से गल जाए। और पहले मैंने इसको इसलिए निकाल लिया था ताकि इसके अंदर की स्मेल निकल जाए अदरक लहसुन के अंदर भुन के।
और ये बहुत ही ज़बरदस्त बनती है कढ़ाई, मज़ेदार। ये देख रहे हैं आप इसकी रंगत कितनी अच्छी आ रही है, रेड रेड खूबसूरत सी खूबसूरत लग रही है और खाने में भी बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार बनी थी। अच्छा मैंने तमाम जो है ना जो ड्राई मसाले थे ना उनको ड्राई रोस्ट कर लिया था और अब मैं इसमें थोड़ा सा दही ऐड कर रही हूँ। दही चाहे तो आप ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने एक प्याली से थोड़ा सा कम जो है ना मैंने डाला है दही इसके अंदर। और अब इसको मैं मिक्स करके रख दूँगी। और थोड़ा सा जो है ना हमने जो मसाले लिए थे उसको फिर से कुचल लेंगे ताकि वो कुचले हुए मसाले जो होंगे ना वो अच्छे रहेंगे इसके अंदर। और ये सारा जो है ना मसाला हम इसके अंदर जब डालेंगे ना तो इसकी ग्रेवी बहुत अच्छी बनेगी, इसका टेस्ट ऐसा बनेगा कि आपको मज़ा आ जाएगा कि कहेंगे कि क्या मज़ेदार बाज़ार की कढ़ाई बनी है भाई। <clears throat> तो जी हम इसको ज़्यादा जो है ना चलाते नहीं है चिकन को क्योंकि टूट जाती है। तो बस इसको थोड़ा सा मिक्स करके हम इसको कवर करके रख देंगे ताकि चिकन जो है ना गल जाए। साथ ही हम लोग रोटियां बना लेंगे यहाँ पर। तो यहाँ रोटी भी बन रही है, यहाँ चिकन रेडी हो चुकी है ऑलमोस्ट। तो देखें रोगन वगैरह सब आ चुका है इसके ऊपर और ये बनी है मज़ेदार सी कढ़ाई, चिकन गल चुकी है। और ये देखिए भाई कितनी ग्रेवी वाली है और कितनी अच्छी सी कढ़ाई बनी है लशपश। तो आप लोग ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अगर ट्राई करें तो मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपने ये ट्राई की है। अच्छा इसके अंदर मैं थोड़ा सा बस गार्निशिंग के लिए हरा धनिया मैंने काट के रखा था और हरी मिर्चें मैंने काट के रखी थी, तो बस वो मैं इसके ऊपर से गार्निश कर दूँगी।
आटा चाहिए स्पाइडरमैन बनाऊंगा।
आटे का क्या करेंगे आप? स्पाइडरमैन बनाएंगे?
हाँ।
अच्छा थोड़ा सा दे दूँ, छोटा सा?
नहीं बड़ा।
भाई आटा तो हसन को इतना पसंद है, मैं जब रोटी बनाती हूँ ना हसन जब भी आ जाते हैं कहते हैं मम्मा थोड़ा सा आटा दे दो, है ना?
हम्म,
और क्या करते हैं, खेलते हैं।
हाँ।
किस किस के बच्चे ऐसा खेलते हैं? चूचू बना कर लाना।
तो बनाने वाला।
अच्छा तो ज़रा बोल तो दो, वीडियो को लाइक कर दें प्लीज़,
वीडियो लाइक कर दे, सब्सक्राइब कर दे।
सब्सक्राइब भी कर दें। चलो ठीक है भाई, वीडियो को लाइक भी कर दें और सब्सक्राइब भी कर दें जब तक हम बना लेते हैं रोटियां।
अच्छा जी खाना वगैरह बना लिया है और हसन जो है ना आटे से वो ज़रूर खेलते हैं। तो जी मैं इसको जो है ना ट्यूशन के ऊपर सिर्फ हवाले नहीं छोड़ती, मैं ख़ुद भी इसको ज़रूर पढ़ाती हूँ। तो बस रात को मैं हसन को ज़रूर पढ़ाती हूँ। तो हसन को मैं यहाँ वर्क करवा रही थी और माशाल्लाह हसन जो है ना बहुत अच्छा वर्क कर रहे थे। इसने my self भी आज लिख के दिखाया मुझे। और अभी जो है ना ये केजी क्लास के अंदर है, लेकिन माशाल्लाह से बहुत अच्छा काम करते हैं। मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होती है हसन को देख के। आप लोग भी जो है ना बस दुआ कीजिएगा कि तमाम बच्चे जो है ना वो अच्छे ट्रैक पे ही रहे और शैतान के शर से महफूज रहें। हुसैन अभी थोड़ी सी देर के लिए सो गए हैं, उठ जाएंगे, इसके बाबा आएंगे तो ये लाज़मी उठेगा और अभी इसके बाबा भी आते होंगे।
कहाँ थी ये गाड़ी इतने दिनों से?
गाड़ी से कर रहा है।
मैं भी चल रही हूँ, मैं भी चल रही हूँ।
दरवाज़ा कौन खोलेगा?
आपके पास चाबी होगी ना?
नहीं है ना।
कहाँ है चाबी?
गाड़ी में उसमें
हसन खोल देगा।
खोल लेता।
हाँ। डराए नहीं इसको।
जल्दी आ जाओ।
आ रही हूँ।
तो बस मैं भी इनके साथ गई चक्कर लगाने के लिए। अच्छा मुझे जो है ना यही हो रहा था कि बस हसन है अंदर और चलो गेट का इशू था तो खैर ये है कि फिर खोल दिया। फिर हम लोग चक्कर लगाने के लिए गए और ये बाइक जो है ना काफ़ी दिन से बनने गई हुई थी तो आज आ चुकी है फाइनली। तो ये थी आज की वीडियो और आपको वीडियो कैसी लगी? अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, अल्लाह की अमान में।